अगर मम्मी तुम्हारे माता पिता चालीस पचास समथिंग साल के हैं, कोई उनसे पूछो हॉबी क्या है उनकी, उनको वो चीज खरीद के दो और एक टीचर हायर करा दो उनके लिए, एक ट्यूटर। अब किसी का हमेशा से था कि तबला बजाना है, पियानो बजाना है, पेंटिंग करनी है, ये करना है, अब वो बोलेंगे हाँ, लेकिन कॉग्निटिवली इतना भयंकर लेवल पे डिक्लाइन आता है। देखो ब्रेन एक मसल है, at the end of the day उसकी जितनी एक्सरसाइज करोगे उतना शार्प और वो रहेगा। अब जो भी इंसान कॉग्निटिव गेम्स खेलता है तो क्या कर रहा है, वो गेम्स में जब भी वो बैठा है, अगर वर्डल खेल रहा है, सुडोकू खेल रहा है, कुछ भी खेल रहा है, तुम बैठ के प्रेशर डाल रहे हो दिमाग पे, पैटर्न्स ढूंढ रहे हो, तुम किसी ना किसी तरह से पजल को सॉल्व कर रहे हो। पजल्स में क्या आता है, मेमोरी रिकॉल आता है, बहुत सारे पार्ट्स ऑफ ब्रेन एक्टिवेट होते हैं। तो एक्सरसाइज हो रही है तो क्योंकि न्यूरल कनेक्शंस बिल्ड हो रहे हैं वापस या फिर स्ट्रेंथन हो रहे हैं। जहां इंसान जितना आइडल बैठा है, पूरे दिन बैठ के टीवी देखता रहता है और कुछ नहीं कर रहा, उतना ही उसके ब्रेन का कॉग्निटिव डिक्लाइन हो रहा है, बिकॉज ब्रेन में कोई फंक्शन ही नहीं है, एक्टिविटी नहीं है, आप उसको फोर्स ही नहीं कर रहे हो कुछ काम करने के लिए। सबसे ज्यादा ब्रेन एक्टिविटी तब होती है जब आप कोई भी नया टास्क सीखते हो, कोई भी नई चीज जब सीखनी होती है, क्योंकि उसमें सबसे ज्यादा मेमोराइजेशन इन्वॉल्व होता है, क्योंकि आप चीज को सीखने के लिए उसमें जितने पैटर्न्स हैं उसमें बहुत सारी चीजें आपको बेसिक लेवल पे मेमोराइज करनी पड़ेंगी, फिर उसको आपको स्किल को मास्टर करने के लिए सीखना पड़ेगा। तो म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट हो गया, पेंटिंग हो गया, ये हो गया, वो हो गया, कॉग्निटिव एक्सरसाइज हो गई, कुछ भी क्लासेस लगवा दो माता पिता की, उनका ब्रेन वर्क करता रहेगा। तो अगर उनके अंदर प्री डिस्पोजिशंस हैं हेरिडिटरी कि भाई हो सकता है, अ, डिमेंशिया हो, हो सकता है ये हो वो हो, तो आप भारी मात्रा पे उन पे डिले ला सकते हो, क्योंकि आप एक्सरसाइज करके उसको एटलीस्ट चुस्त रख रहे हो।